हेलो तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छे विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में जो हम बात करने वाले वो रहेगा आज के लिए स्पेनिश सुपर कप का मैच जो रहने वाला है रियल मैड्रिड वर्सेस बार्सिलोना के बीच में। इस मैच में कैसे कुछ जो आज के लिए लाइक प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे, कैसे आपको जो स्मॉल की टीम बनानी है, सब चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा आपको आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे तो सारी चीज़ें जो आपको क्लियर हो जाएंगी। उसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ Telegram Channel. देखो चैनल जो है आप यहाँ पर देख ही सकते हो, जो टीम्स रहती है एंड जो विनिंग्स वगैरह आप यहाँ पर देखते हो। आ, जैसे आज के लिए जो मैच था हमारा ये भी क्लीन स्वीप गया है। बी बी एल की बात करूँ, अभी आ, जिस टाइम वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम पर जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी वो भी क्लीन स्वीप जाने वाला है। India का एवरेज गया है काफ़ी हद तक क्योंकि हमने एक प्लेयर मिस कर दिया था। उसके अलावा आप कल का जो यू ए टी ट्वेंटी है वो देख सकते हो, क्या यूनिक टीम तुम्हारे भाई की मिलती है। और अभी जो है फुटबॉल भी दिया था तो वो भी अभी के लिए काफ़ी अच्छा जा रहा है, ठीक है। तो सब मैचेस हैं तो जल्दी से आगे ज्वाइन कर लेना। बाकी अभी चलते अपने वापस से प्रीव्यू के ऊपर। देखो जब बात करें अपने मैच की तो उसमें क्या है, रियल मैड्रिड वर्सेस बार्सिलोना के बीच में स्पेन सुपर कप का मैच है, स्पेनिश सुपर कप का ये फाइनल है, सिंगल लेग है, मतलब सिर्फ एक ही मौका दोनों टीम के पास में जो रहने वाला है विन करने के लिए इस कप को। तो दोनों टीम अपनी स्ट्रॉन्ग प्लेइंग इलेवन के साथ में खेलना चाहेगी और एक अच्छा जो है मैच आपको देखने को ये मिलने वाला है। बाकी फैंटेसी टीम भी अपन आगे देखेंगे। और साढ़े बारह बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा टाइम गलत है। वेन्यू की बात करूँ, किंग फाहद स्टेडियम रियाद में जो मैच है वो खेला जाएगा। सो किसी भी टीम का ये एक होम ग्राउंड नहीं है, न्यूट्रल ग्राउंड आपको जो देखने को मिलने वाला है। अब बात करें प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, देखो मैड्रिड की तरफ से ना मैड्रिड का इस सीज़न में ठीक परफॉर्मेंस रहा है, बार्सिलोना का भी काफ़ी अच्छा ला लीगा में देखने को मिला है। यहाँ देखते हैं कोर्टोइस ऐसा गोलकीपर देखने को मिलेंगे, कार्वाजल है और उसके बाद में नाचो फर्नांडीज है, एंटोनियो रूडिगर है, उसके बाद में फरलैंड मैंडी आपको जो है डिफेंस सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में जो हम इनके मिडफील्ड की बात करें तो मोड्रिच है, क्रूज है, फेडरिक वेलवर्दे, ये रहेंगे आज के लिए मिडफील्ड सेक्शन में। और उसके बाद में बेंजेमा आएंगे, विनीशियस जूनियर एंड रोड्रिगो आपको देखने को मिलेंगे यहाँ से अटैक सेक्शन में। अब इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन से बनते हैं, एक तो मैंने साथ साथ जो है ये मैचेस वगैरह लिखे हुए हैं, ठीक है, तो ये आप देख लेना। बाकी एक ही मैच हुआ है जो इनका वेलेंसिया के अगेंस्ट में हुआ था, तो उसकी कोई दिक्कत यहाँ से है नहीं। अब बात करूँ कौन कौन आज के लिए गोल कर सकता है। देखो गोल करने के अगर चांसेस बनते हैं, वैसे तो ये मैच काफ़ी हाई चांसेस है कि वन नील ख़त्म हो सकता है बार्सिलोना या मैड्रिड के फेवर में। मेनली मेरे को बार्सिलोना आज के लिए विन करने के ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। और उसके बाद में अगर बात करें तो ये मैच जो है ज़ीरो ज़ीरो पर भी ख़त्म हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ज़रूर ध्यान में रखना और कम गोल होंगे उसी के अकॉर्डिंग आप टीम वगैरह बना कर चलना। अब आ, गोल फिर भी करने के चांसेस कौन से बनते हैं जो मेन प्लेयर आपको रखने चाहिए, उसमें एक तो करीम बेंजेमा सबसे इंपॉर्टेंट प्ले पिक जो है इधर से बन जाता है। मोड्रिच, क्रूज वे ये आपको पासेस के और टैकल वगैरह के इन सब के काफ़ी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। मोड्रिच हो सकता है आपको असिस्ट वगैरह भी देखने को मिल जाए इनकी तरफ से। बाकी सेकंड आप विनीसियस जूनियर या रोड्रिगो में से किसी एक को स्मॉल लीग टीम में ले पाओगे, जिसमें कि आई थिंक विनीसियस जूनियर जो है वो थोड़े से ज़्यादा बेहतर इधर से पिक बनते हैं। बाकी डिफेंस सेक्शन की बात करूँ तो इधर से आप चाहो तो देखो किसी भी डिफेंस प्लेयर को यहाँ से ले सकते हो, चारों कहीं ना कहीं आपको जो इक्वल पॉइंट्स है ना वो यहाँ से देकर जाएंगे। और पांच डिफेंस प्लेयर के साथ में जाना आई थिंक आज के लिए बेहतर ऑप्शन हो सकता है। फिर भी अगर पांच मैनेज ना कर पाओ तो चार डिफेंस तो भाई ले ही लेना दोनों टीम्स के मिलाकर, अदरवाइज़ बड़ी गड़बड़ हो सकती है। फिर अगर जीरो जीरो गया तो आपका लाइक जो टीम है वो पूरा एकदम नीचे ही दिखाई देगा रैंकिंग में। माफ़ कीजिएगा। अब आते हैं चलो बार्सिलोना के ऊपर। तो बार्सिलोना की जो हम बात करें तो इधर से टर स्टेगन है जो एज अ गोलकीपर खेलने वाले हैं। डिफेंस सेक्शन में जूल्स कोंडे, रोनाल्ड अरोजो है, एंड्रेस क्रिस्टेंसन है और उसके बाद में आपको पेड्री देखने को मिलेंगे। सो फोर मैन डिफेंस इनका भी रहने वाला है। उसके बाद में सर्गियो बास्केट्स, गवी आपको देखने को मिलेंगे जो मिडफील्ड में रहने वाले हैं। ओस्मैन डेम्बल और रफीना आपको थोड़े एकदम ऐसा रहेगा ना विंगर में देखने को मिल जाएंगे। और उसके बाद में लेवेंडोव्स्की जो एज अ मेन स्ट्राइकर खेलेंगे। और इनका जो पिछला मैच था मतलब स्पेनिश कप का ही जो सेमीफाइनल इनका रहा था, क्योंकि इनके भी आप देख रहे हो कि एक एक मैच ही है, तो उस वजह से इनका जो मैच है वो रियल बैटिस के अगेंस्ट में हुआ था। एंड वहीं पर अगर गोल की बात करूँ उसमें तो फिर यहाँ से रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की की तरफ से उस मैच में एक गोल आया था। तो ये रह सकता है इनका डिफेंस और पूरा जो अटैक सेक्शन है। Important player Lewandowski no doubt इधर से एकदम की प्लेयर बनने वाले, बिल्कुल मिस नहीं करने। उसके बाद में आप पेड्री हुए, सर्जियो बस्केट्स हुए या रफीना हुए, इन तीन में से आप दो ले सकते हो। आप गावी हुआ या फिर डेम्बेल हुआ, इनको आप मिस करके चल सकते हो, सबको तो आप ऑब्वियसली नहीं ले पाओगे यहाँ से। तो पेड्री, बस्केट्स और रफीना में से तीन में से दो तो एटलीस्ट लेने का पूरा ट्राई करना है, जिसमें कि बस्केट्स आपको दिखेंगे जो भाई गोल वगैरह नहीं करेगा, आपको मैं बता दूं गोल करने के चांसेस बस्केट्स के बिल्कुल नहीं होंगे, और ये आपको पासेस से, टैकल, इंटरसेप्शन, इन सब चीज़ों से काफ़ी अच्छे पॉइंट से दे सकता है। बाकी अगर बात करूँ रफीना की, ये हो सकता है लेवांडोव्स्की का गोल आएगा पेड्री और रफीना का कि ये आपको असिस्ट देते हुए दिख जाए, उस चीज़ के फिफ्टी फिफ्टी चांस है, तो उस चीज़ के बेसिस पर आप तीन में से दो ले सकते हो। बाकी डिफेंस सेक्शन की बात करें तो उस केस में जूल्स कोंडे, अरोजो, क्रिस्टेंसन रहेंगे, जिसमें कि मैं बोलूँगा तीन रखना चाहो तो रख लेना, अदरवाइज़ दो यहाँ से और दो आप उधर से मैड्रिड की टीम से आप लेकर चल सकते हो। देन रिसेंट फॉर्म की बात की जाए भाई, पिछले पाँच मैच में ना तीन तो जीते हैं मैड्रिड ने और एक लॉस, एक यहाँ से ड्रॉ देखने को मिला है। बार्सिलोना की तरफ से बात करें दो विन और दो ड्रॉ और यहाँ से भी एक लॉस जो रहा है। तो पिछला मैच जो थी दोनों टीम्स विन करके आई है, सेमीफाइनल दोनों टीम्स ईजी विन करके आई है, तो ज़्यादा दिक्कत रहेगी नहीं। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस के लिए एक तो बेंजेमा आपके पास में बेहतर ऑप्शन बनते हैं, इधर से लेवेंडोव्स्की आपके पास में एक अच्छे ऑप्शन जो है कैप्टन वाइस कैप्टन के आ जाते हैं। एंड वैसे तो ये दोनों आज के लिए बड़े ही कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले, फिर भी अगर आप रिस्क लेते हो तो उस केस में यहाँ से मोड्रिच और यहाँ से फिर आप पेड्री या गावी के साथ में रिस्क ले सकते हो as a captain vice captain के लिए। और देखो हम बात करते हैं अब टीम बनाने की। टीम बनाने में सबसे पहले गोलकीपर सेक्शन देखते हैं तो उसमें आपके पास में टर स्टेगन और यहाँ से कोटोइस, दो गोलकीपर ऑप्शन रहेंगे, बाकी देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। तो दो रहेंगे जिसमें आप मैड्रिड या बार्सिलोना किसी भी गोलकीपर के साथ में जा सकते हो। अब डिपेंड करता है आप किसके फेवर में जो है आज के लिए टीम बना रहे हो, ठीक है। हम टीम बना रहे हैं यहाँ से बार्सिलोना के फेवर में, तो टर स्टेगन को आप रख सकते हो। बस आपको डिफेंस और जो गोलकीपर है वो थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा कि आप जिसके फेवर में टीम बनाओ उसके थोड़े ज़्यादा लेने का ट्राई करना, ठीक है। अब डिफेंस सेक्शन पहले चलते हैं, उसके अकॉर्डिंग गोलकीपर पिक करेंगे। तो आपके पास में यहाँ से क्रिस्टेंसन एक चॉइस रहने वाले हैं, और ठीक है। सेकंड चॉइस जो इधर से रहेंगे वो आपके पास में एक तो कोंडे रहेंगे और थर्ड वन जो है आपके पास में इधर से अरोजो देखने को मिलते हैं। तीन में से दो रख लोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, जिसमें कि पहला पहला तो जो है क्रिस्टेंसन ही रखेंगे और बाकी आप इधर से कार्वाजल हुए, रूडिगर हुए, ठीक है, फरलैंड मैंडी हुए, इनके साथ में आप जा सकते हो जो कि रियल मैड्रिड के रहने वाले डिफेंस प्लेयर, जिसमें कि सबसे अगर सेफ की पहले सबसे पहले बात की जाए तो कार्वाजल आप रख कर चल सकते हो एंड यहाँ से रूडिगर ले सकते हो। और बाकी एक अपना जो डिफेंस प्लेयर रह गया बार्सिलोना की तरफ से वो भी एक बार पिक कर लेते हैं। जो यहाँ से आप देखो कोंडे या फिर अरोजो किसी के साथ में भी जा सकते हो। मैं फ़िलहाल कोंडे के साथ में जाऊँगा क्योंकि इनके सब्स्टिट्यूट जल्दी होने के चांस काफ़ी कम ही रहने वाले। बाकी अपन ले लेंगे गोलकीपर स्टेगन को, क्योंकि बार्सिलोना के तीन दो डिफेंस प्लेयर लिए, अगर बार्सिलोना के तीन डिफेंस प्लेयर लेते तो फिर गोलकीपर जो है इधर से मैड्रिड का रखते। मिडफील्ड सेक्शन में डेम्बल है, वेलवर्दे है, पेड्री गोंजालेस रहेंगे, फ्रेंकी डी जोंग हो सकता है सब्स्टिट्यूट होकर आए। उसके बाद में इनके पास में रफीना है, मोड्रिच, क्रूज खेलते हुए दिखेंगे, गवी आपको यहाँ से खेलते हुए दिख जाएंगे और बस्केट्स है, बाकी और कोई भी ऑप्शन यहाँ से खेलेगा नहीं। और स्ट्राइकर सेक्शन की बात करें तो Benzema, Lewandowski, sorry Vinicius Junior and Rodrygo Goes जो है आपके पास में रहेंगे चार ऑप्शंस, जिसमें कि सबसे पहले तो दो मस्ट पिक बेंजेमा और लेवेंडोस्की अपने पास में हो जाते हैं। उसके बाद में थर्ड वन जैसा मैंने बोला कि रोड्रिगो और विनीसियस जूनियर में से जूनियर ज़्यादा बेहतर पिक बनते हैं, बट एक बार मिडफील्ड सेक्शन भी देख लेते हैं, कहीं ऐसा हो कि प्लेयर लेने को ही ना बचे। तो उस केस में सबसे पहले जो अपने सेफ थे वेलवर्दे हुए, गोंजालेज हुए, उसके बाद में इधर से मोड्रिच या क्रूज में से मैं जाऊंगा फिलहाल क्रूज के साथ में, क्योंकि वो हमें पासेस वगैरह के काफ़ी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। एंड जो अब लास्ट प्लेयर रहेगा वो उसके ऊपर ऑप्शन है, वो या तो आप रफीना रख सकते हो या फिर आप विनीसियस जूनियर रख सकते हो। मैं फिलहाल जाऊँगा रफीना के साथ में, और चाहो तो रफीना की जगह पर गवी भी एक अच्छा ऑप्शन, बट अभी के लिए रफीना रखते हैं। ये हो जाती है टीम। सीवीसी की अगर बात की जाए, I think Lewandowski और बेंजेमा का ही एक अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बिनेशन जो है आज बन सकता है। तो ये हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है वो बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।